भाषण दे के तो चले गए कि हम इतना जो है सो दस लाख जो है सो जनता को जो है सो वोटिंग कराएँगे, नौकरी दिलवाएँगे, ये करवाएँगे, वो करवाएँगे, लेकिन इनके पिछली बार तो इन्हीं का जो है सो सरकार था, इन्हीं का जो है सो वो जीते हुए।
आप
ये ज़रूरी नहीं है कि जो लालू प्रसाद जी करके गए वो उनका बेटा भी करे, ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन हम और युवाओं को और बिहार के बहुत सारे युवाओं को विश्वास है तेजस्वी।
यह किसी की जागीर नहीं है। पाँच साल का ये परिवर्तन हमको चाहिए और इस बार चाहते हैं कि परिवर्तन हो।
खजौली विधानसभा
नमस्कार, आप देख रहे हैं Mithila Dastak. किस प्रकार का चुनावी सरगर्मी इस विधानसभा में है, साथ में हम ये भी जानकारी लेना चाहेंगे कि कौन सा प्रतिद्वंदी इस विधानसभा में ऊपर नीचे हो रही है। साथ में बिहार की राजनीति पर भी बात करेंगे कि कौन इस बार पूर्ण दावेदारी के साथ बिहार सरकार बनाने जा रही है। क्या नाम है आपका?
रंजन सिंह। रंजन।
एक बात पूछना चाहता हूं कि इस बार विधानसभा के चुनाव को किस रूप में आप देख रहे हैं?
रूप तो इस बार जो है सो बड़ी क्रिटिकल है कि इसमें जो है सो कुछ कहा नहीं जा सकता है कि क्या होगा और किसका क्या होगा, इसलिए कि जो भी प्रत्याशी पहले से भी जीत के जो है सो खड़े हैं, स्टैंड है, वो भी आज तक जो है सो हम लोगों को कुछ नहीं कर पाए हैं, ना कुछ अभी तक कुछ ना आए हैं ना गए हैं। तो इसलिए जो है सो, और इससे पहले भी बीजेपी की सरकार थी और अरुण शंकर प्रसाद थे, तो इससे पहले भी ना आए और ना कुछ किए। तो आज तक जो है सो वो लोग कभी हमारे एरिया में या कभी हमारे क्षेत्र में जो है सो खुद से मुआयना करने भी नहीं आए हैं।
जी, मैं जान सकता हूं कि आप किस गांव से हैं और जहां से आप इस प्रकार का रोष दिखा रहे हैं प्रतिनिधि के प्रति, तो मैं जानकारी लेना चाहता हूं कि कहाँ हैं आप?
हम लोग सेलीबेली पंचायत से और सेलीबेली ग्राम के आदमी हैं। तो इससे यही होता है कि हम लोग जो है सो विधायक जी सबसे जो है सो और नेताजी सबसे हम लोग बहुत परेशान हो गए हैं और कोई भी ऐसा आदमी नहीं आया जो हम लोगों, हाँ, जो हम लोगों के पीछे जो है सो स्टैंड हो और सामाजिक विकास के लिए जो है सो तत्पर हो।
जान सकता हूं कि आपके पास जो रोष है वो वाकई में जायज़ है, जो विधायक चुनकर जाते हैं उनको आना चाहिए। किंतु मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि इस बार विधानसभा चुनाव में किसे वोट देंगे?
है तो सब लोग तो बीजे, हाँ हाँ, लेकिन बीजेपी की जो है सो थोड़े से जो है सो हो रहा है कि बीजेपी को ही जो है सो जिताया जाए।
वैसे परिवर्तन का लहर है, व्यक्तिगत रूप से पूछ रहे हैं तो मैं परिवर्तन चाहता हूँ।
परिवर्तन चाहता हूं। तो निश्चित रूप से सामाजिक परिवर्तन आप देख रहे हैं, विकास देख रहे हैं, तो राजनीतिक परिवर्तन क्यों देखना चाहते हैं और कैसा राजनीति का परिवर्तन चाहते हैं कि आज आने वाले पाँच साल में आप किस रूप में देखना चाहेंगे?
यह किसी की जागीर नहीं है। पाँच साल का ये परिवर्तन हमको चाहिए और इस बार चाहते हैं कि परिवर्तन हो।
किस जाति से बिलोंग करते हैं?
राजपूत।
जी, इस बार देखते हैं कि जो पिछले कई चुनावों में देखते आ रहे हैं कि राजनीतिक मुद्दा जातीयगत मुद्दा रहता है, कभी देखते हैं कि क्षेत्रीय मुद्दा लेकर के जो है सो चुनाव होती है, कभी देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा हिंदू मुस्लिम जो है उसको लेकर के होता है। तो इस बार का चुनाव किस रूप में देख रहे हैं?
इस बार देख रहे हैं कि परिवर्तन की लहर चाहिए लोगों को। लोगों में जज्बा है कि परिवर्तन चाहिए।
जी, आपका नाम क्या है? इधर आइए थोड़ा, युवा है आप, क्या नाम है आपका?
सुनील कुमार सुनील कुमार दास।
पूरा नाम बोलिए। जी दास जी, आप ज़्यादा हम आपसे नहीं पूछ पाएंगे, लेकिन आप ये बताइए, एक युवा होने के नाते इस बार का चुनाव किस रूप में देख रहे हैं, कैसा चैलेंज आप देख रहे हैं?
हमको तो बहुत बड़ा संग्राम चल रहा है, ऐसे चल रहा है। हम क्या बोले अभी? अब तो चुनाव के बाद ही पता चलेगा। हमको तो ऐसा लग रहा है कि जो अच्छा है उसी को वोट देना चाहिए, जो काम करे।
भाषण दे के तो चले गए कि हम इतना जो है सो दस लाख जो है सो जनता को जो है सो वोटिंग कराएंगे, नौकरी दिलवाएंगे, ये करवाएंगे, वो करवाएंगे, लेकिन इनके पिछली बार तो इन्हीं का जो है सो सरकार था, इन्हीं का जो है सो वो जीते हुए थे।
आप जायज है आपका बात। क्या नाम है आपका?
आनंद कुमार ठाकुर।
ठाकुर जी, ठाकुर जी ये बताइए कि इस बार युवा लगातार देख रहे हैं कि तेजस्वी के पीछे दौड़ रहा है, तो इसके पीछे आप अ, क्या माने राज देखते हैं कि तेजस्वी के पीछे जाने का ये जो युवाओं का हुजूम है, इसको किस रूप में देखते हैं?
ये जरूरी नहीं है कि जो लालू प्रसाद जी करके गए वो उनका बेटा भी करे, ऐसा नहीं हो सकता है। लेकिन हम और युवाओं को और बिहार के बहुत सारे युवाओं को विश्वास है तेजस्वी यादव पे, इसीलिए हम लोग भी तेजस्वी यादव को भी जानते हैं। लेकिन बीजेपी के होड़ में इसलिए हम लोग बीजेपी के सपोर्ट में जा रहे हैं। पिछली साल हम लोग सीताराम विधायक जी को वोटिंग दिए, उनको लाए, अपना प्रत्याशी चुने, लेकिन उससे हम लोगों को कोई फायदा नहीं हुआ, सामाजिक कोई विकास ऐसा कुछ नहीं हुआ हम लोगों के बीच।
जान सकते हैं कि आक्रोश किस प्रकार का है, जो जिसे चुन करके भेजते हैं, यदि उनसे प्रतिनिधि से यदि कोई काम नहीं हो पाता या नहीं मिलने आता है तो इस प्रकार का नाराज़गी एंटी से देखने को मिलता है। हम आपको पूछना चाहेंगे कि आपका नाम क्या है?
आनंद कुमार ठाकुर।
जी ठाकुर जी, कौन ठाकुर हैं आप?
नाई ठाकुर।
जी, तो इस बार युवाओं को रोजगार देने की बात एनडीए भी कर रहा है, उन्नीस लाख देंगे, इधर rjd भी कह रहा है कि दस लाख देंगे, तो इन दोनों में आपको कौन विश्वसनीय लग रहा है कि आने वाले पाँच साल में दस लाख या उन्नीस लाख रोजगार देंगे?
एनडीए पे विश्वास है।
एनडीए पे विश्वास है, किस रूप में?
वो देश के लिए अच्छा सोचे हैं मोदी जी, और नीतीश के भी सरकार में महागठबंधन जब से है तब से बीजेपी के समक्ष में अच्छा सोच रहे हैं जदयू nitish kumar जी।
तो एक बात पूछ सकते हैं कि पंद्रह साल में जब सरकार एनडीए के साथ गठबंधन में nitish kumar जी हैं, तो इतने नौकरी अभी जो एन bjp कह रही है और वही काउंटर करके कहती है nitish kumar की नहीं दे पाएंगे, तो इसके पीछे आप क्या तथ्य दे सकते हैं?
इसके पीछे तो चुनाव होने के बाद जो पता लगेगा, अभी तो कुछ।
Mithila Dastak एक चैनल है जो आपके तमाम बातों को हम अपने दर्शकों के बीच रखेंगे। बताइए, खुल के बताइए।
हम तो यही देखना चाहते हैं कि कोई भी अथी नेता या कोई भी अपन बने, वो जो समाज सेवा करे अच्छा काम करे, उससे आने वाला पीढ़ी पीढ़ी जो है सो अच्छा से सुरक्षित से रहे, बस यही कहेंगे, क्या कहेंगे।
निश्चित रूप से आप देख सकते हैं कि एक युवा जिस भावना से इस देश के प्रति, इस राज्य के प्रति सोच रहे हैं, निष्पक्ष भाव से कि कोई भी आए वो अच्छा काम करे, तो निश्चित रूप से ऐसा संदेश समाज को जाता है।